दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए SUNNYSMATION channel को और पास ही में जो बेल आइकन दिख रहा है उसे ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि हमारे हर एक वीडियो की खबर आप तक बड़े आराम से पहुंचते रहे।
दोस्तों यहाँ पे जो है दो हज़ार सत्रह ख़त्म होने जा रहा है और दो हज़ार अठारह जो है शुरू होने जा रहा है। और दोस्तों दो हज़ार सत्रह में काफ़ी कुछ हम लोग को देखने को मिला यहाँ पे स्मार्टफोन इंडस्ट्री में। स्मार्टफोन इंडस्ट्री के लिए दो हज़ार सत्रह जो है काफ़ी बड़ा ईयर था, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी कुछ स्मार्टफोन इंडस्ट्री में जो है चेंज हुआ है और स्मार्टफोन में काफ़ी नए नए फीचर हम लोग को देखने को मिला, जैसे कि आईफोन एक्स में फेस अनलॉक और सैमसंग एस एट में पूरा बेजललेस डिस्प्ले, तो काफ़ी कुछ नया नया देखने को मिला। और यहाँ पे दो हज़ार अठारह में भी काफ़ी कुछ नया चीज़ जो है इन्वेंट होके जो है लॉन्च होने जा रहा है। अब यहाँ पे जो है दो हज़ार अठारह जो है यहाँ पे मैं आप लोग को बताऊंगा कि यहाँ पे कौन कौन सा फ़ोन जो है नया फीचर के साथ आप लोग को देखने को मिलेगा। और यहाँ पे मैं ऐसे जो है फ्लैगशिप फ़ोन का यहाँ पे नाम लेने जा रहा हूँ। और तो यहाँ पे मैं जो है ऐसा दस फ़ोन के बारे में बताऊंगा, टॉप टेन स्मार्टफोन जो दो हज़ार अठारह में आप लोग को फ्लैगशिप किलर जो है जिसे बोलते हैं फ्लैगशिप, वो आपको फ़ोन यहाँ देखने को मिल जाएगा और कुछ आश्चर्यजनक फीचर्स के साथ। तो दोस्तों वीडियो शुरुआत करने के पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ, आप लोग अगर मेरे चैनल पर नए हो तो मुझे जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब कीजिएगा तो बगल में जो बेल आइकन है उसे जरूर क्लिक कीजिएगा। उसे क्लिक कीजिएगा तो हम जब मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँगा तो वो आप लोग तक बड़े आराम से पहुँच जाएगा और मेरे कोई वीडियो को जो है आप मिस नहीं कर पाएंगे, उससे बड़े आराम से आप इंजॉय कर पाएंगे। तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन जरूर दबाइए, उसे ना भूलें दबाने। तो दोस्तों मेरा नाम है सनी और आप देख रहे हैं SUNNYSMATION channel. तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों दो हज़ार अठारह जो है स्मार्टफोन इंडस्ट्री के लिए भी जो है काफ़ी जो है यहाँ पे कीमती ईयर है, क्योंकि यहाँ पे जो है स्मार्टफोन में आपको काफ़ी कुछ दो हज़ार अठारह में देखने को मिलेगा। तो मैं जल्दी जल्दी जो है आप लोग को फ़ोन का जो है फ़ोन के बारे में बता देता हूँ कौन कौन सा फ़ोन आपको दो हज़ार अठारह में देखने को मिल जाए और जिसमें जो है फीचर्स वगैरह जो है कमाल का मिलेगा आप लोग को। तो पहला फ़ोन आप लोग को देखने को मिलेगा शायद एल जी का जी सेवन। अब एल जी सीरीज़ का जो फ़ोन होता है उसका कैमरा गजब का होता है दोस्तों, क्योंकि एल जी का एक चीज़ मुझे अच्छा लगता है कि उसका जो कैमरा क्वालिटी होता है, कैमरा आप या फोटो ले लीजिए या आप अगर फोटो शूट कर रहे हैं उसके फ़ोन से या वीडियो शूट कर रहे हैं, जो भी आप कर रहे हैं मैनुअल मोड के साथ वो आता है। और ख़ास करके we series का जो फ़ोन होता है उसमें तो गजब का कैमरा दिया हुआ रहता है दोस्तों, कैमरा काफ़ी एल जी का अच्छा होता है। तो एल जी का कैमरा को लेके काफ़ी अच्छा यहाँ पे फ़ोन निकलता है। और एल जी का जी सेवन जो है यहाँ पे निकलने वाला है, जिसके साथ जो है आप लोग को देखने को मिल जाएगा शायद स्नैपड्रैगन का एट फोर्टी फाइव चिपसेट। अब एट फोर्टी फाइव चिपसेट जो है स्नैपड्रैगन का लेटेस्ट चिपसेट है और काफ़ी फीचर्स वगैरह है। अगर आप लोग चाहते हैं तो उसके मेरे लिए मैं जो है स्नैपड्रैगन एट फोर्टी फाइव चिपसेट में क्या क्या है फीचर्स, उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। अगर आप लोग चाहते हैं स्नैपड्रैगन एट फोर्टी फाइव चिपसेट का फीचर्स वगैरह का वीडियो देखना तो आप वोट कर सकते हैं ऊपर में। अब यहाँ पे जो है आपको स्नैपड्रैगन एट फोर्टी फाइव चिपसेट मिल जाता है, साथ ही में आपको जो है चार जी बी का रैम देखने को साथ मिल जाएगा और क्वाड एच डी डिस्प्ले आप लोग देखने को मिलेगा, क्योंकि आप लोगों को पता ही है दो हज़ार सत्रह में जो है क्वाड एच डी का सीरीज शुरू हो गया है। अब दो हज़ार अठारह में कोई आपको जो है ज़्यादा करके फुल एच डी आप लोग को मिलेगा नहीं फ्लैगशिप में, ज़्यादा करके जो है क्वाड एच डी ही मिलेगा देखने को। तो एल जी जी सेवन में भी आपको क्वाड एच डी देखने को मिल जाए। तो मिड रेंज का फ़ोन में ये फ़ोन जो है G सेवन आप लोग को देखने को मिल जाए L G का। अब दूसरा जो फ़ोन है यहाँ पे वो नोकिया का हो सकता है, Nokia nine. अब नोकिया का सीरीज़ का जितना फ़ोन निकला है दोस्तों एंड्रॉयड में जब से वो एंटर किया है और जितना फ़ोन निकाला है तो फ़ोन उतना नहीं चला। ये जो है थोड़ा सा दुख की बात है कि नोकिया का फ़ोन उतना नहीं चला। यहाँ पे नोकिया शायद Nokia nine आप लोग को देखने को मिल जाए दो हज़ार अठारह में, जहाँ पे भी आपको जो है Snapdragon eight thirty five chipset देखने को मिल जाएगा, उसमें शायद छः जी बी का रैम देखने को मिल जाए और वो भी क्वाड एच डी डिस्प्ले के साथ आए। तो Nokia nine का जो है प्राइस थोड़ा सा मेरे हिसाब से हाई रहता है। अब अगर ये अगर सही स्पेक्स और सही दाम में दे तो शायद नोकिया का फ़ोन भी इस दो हज़ार अठारह में शायद चले। तो Nokia nine शायद आप लोग को देखने को मिलेगा दो हज़ार अठारह में। अब दोस्तों जिसका काफ़ी सारा रूमर्स था दो हज़ार अठारह में वो आप लोग को देखने को मिल जाएगा और वो शायद रिलीज़ होगा जनवरी टू फरवरी, जनवरी से लेकर मार्च के अंदर जो है रिलीज़ शायद होगा ये। और ये है सैमसंग का एस नाइन और एस नाइन प्लस। अब सैमसंग का एस एट जो है काफ़ी धूम मचाया दो हज़ार सत्रह में और सैमसंग का एस नाइन जो है लगता है कि ये भी धूम मचा देगा दो हज़ार अठारह में, क्योंकि इसका साथ जो है आपको इस क्योंकि इसमें जो है आपको बेज़ललेस डिस्प्ले मिलता है। जहाँ पे एस एट को अगर देखिएगा तो जो लोग एस एट लिए थे शुरू शुरू में तो वो देखते ही रह जाते थे। करीबन एक दो जो मेरे खुद ऐसा एक फ्रेंड है जो एस एट लिए दो महीना तक वो फ़ोन ही देखते रहता था, जब भी पॉकेट से निकालता था तो कम से कम पंद्रह बीस मिनट फ़ोन को निहारता था, उसके बाद यूज़ करता था। तो ऐसा ये फ़ोन एस एट निकला था। अब एस नाइन भी है जो पूरा बेज़ललेस डिस्प्ले के साथ आप लोग को मिलेगा और यहाँ पे आप लोग को स्नैपड्रैगन एट फोर्टी फाइव चिपसेट मिल जाए जो कि लेटेस्ट चिपसेट है। साथ में जो है आपको चार जी बी का रैम मिल सकता है और कैमरा भी इसका अच्छा होता है। और सबसे बड़ी बात जो है इसका डिस्प्ले, डिस्प्ले का फीचर, डिस्प्ले का जो है काफ़ी अच्छा यहाँ डिस्प्ले होता है। तो यहाँ पे जो है आपको ये जो फ़ोन है ये जनवरी टू मार्च में अभी तक ऐसा खबर आ रहा है कि जनवरी टू मार्च में ये रिलीज़ होगा। तो ये आप लोगों को जो है एस नाइन देखने को मिल जाएगा दो हज़ार अठारह में, अर्ली दो हज़ार अठारह में। दोस्तों चौथा जो फ़ोन है वो है जिसका हम लोग, जिसको मेरे को खास करके बेसब्री से इंतज़ार रहता है और मैं इसके लिए कुछ ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, वो है वन प्लस का oneplus six. अब वन प्लस दो हज़ार सत्रह में वन प्लस फाइव निकला, वन प्लस फाइव टी निकला, अब शायद ये जो है वन प्लस सिक्स निकाले मई से लेके जुलाई के अंदर, क्योंकि अगर मैं इसका ग्राफ देखूं तो ये जो है इसी मंथ में ये फ़ोन निकलता है हर एक साल। और वन प्लस सिक्स भी शायद आपको मई टू जुलाई के अंदर दिखे। और वन प्लस सिक्स का स्पेसिफिकेशन के लिए दोस्तों कोई जो है फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वन प्लस का one plus six one plus का स्पेसिफिकेशन हाई टॉप क्लास रहता है। और जो ये दाम में देता है वो तो फिर मीन्स कि जो दाम में देता है वो पूरा high top and top class जो है ये स्पेसिफिकेशन देता है आपको एकदम रीजनेबल प्राइस में। तो इसमें आपको एट फोर्टी फाइव चिपसेट को देखने को मिलेगा ही, और साथ में साथ आपको छः जी बी आठ जी बी का वर्जन जो है वो भी मिल जाए रैम का। और यहाँ पे जो है बताया जा रहा है, अभी तक जो है खबर निकला है कि यहाँ पे क्वाड एज डिस्प्ले देखने को मिलेगा इस बार oneplus six में आप लोग को शायद क्वाड एच डिस्प्ले देखने को मिल जाए, वो भी शायद बीजललेस के साथ। तो इस बार शायद oneplus six में बीजल नहीं रहेगा और क्वाड एच डी भी रहेगा और साथ में स्नैपड्रैगन एट फोर्टी फाइव चिपसेट तो है। तो oneplus six को लेके मैं भी काफ़ी एक्साइटेड हूँ और oneplus six जो है काफ़ी धूम मचाने वाला इस फ़ोन इस ईयर में निकलने जा रहा है, क्योंकि ये जो है आपको शायद जून जुलाई मई से लेकर जुलाई तक आप लोगों को देखने को मिल जाए। मैं काफ़ी जगह ये भी बताया जा रहा है कि ये जो है मार्च में निकलेगा, मगर मुझे नहीं लगता ये मार्च में निकलेगा, मुझे लगता है ये अपना जो सीरीज़ है वही जून जुलाई तक निकालेगा। अब दोस्तों जो हमारा अगला फ़ोन है वो है Mi seven. अब दोस्तों एम आई सिक्स तो इंडिया में निकला नहीं, वो तो इंडिया में आने ही नहीं दिया। Mi seven का पता नहीं शायद आप इंडिया में आने दे कि नहीं दे, मगर ऐसा न्यूज़ आ रहा है कि Mi seven जो है दो हज़ार अठारह में निकलने वाला है, वो भी मार्च अप्रैल के अंदर निकलेगा। और इसको जो है ये Mi seven में आपको टू के डिस्प्ले मिलेगा, क्वाड एच डिस्प्ले मिलेगा और यहाँ पे स्नैपड्रैगन एट फोर्टी फाइव चिपसेट के साथ ये आप लोग देखने को मिल जाएगा और इसमें शायद छः जी बी का रैम भी रहे। तो Mi seven जो है आप लोग को दो हज़ार अठारह में देखने को मिल जाएगा। पता नहीं ये इंडिया में सेल इंडिया में आएगा या नहीं आएगा, मगर Mi seven दो हज़ार अठारह में निकलने वाला है। अब यहाँ पे जो अगला फ़ोन है वो है एम आई की तरफ से Mi Mix three. तो Mi Mix two जो है अलग टाइप का बेजललेस डिस्प्ले का फ़ोन निकला था। Mi Mix three जो है वो भी अलग टाइप का जो है डिस्प्ले जो है बेजललेस डिस्प्ले के साथ आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे ये जो है इसका रिलीजिंग डेट शायद मई टू जून में है। ये भी आपको स्नैपड्रैगन एट फोर्टी फाइव चिपसेट के साथ आएगा, टू के डिस्प्ले के साथ आएगा और यहाँ पे जो है कंप्लीट बेजललेस डिस्प्ले आप लोगों को देखने को मिलेगा। यहाँ पे ऐसा भी न्यूज़ दिया जा रहा है कि शायद आपको नीचे से लेके ऊपर तक पूरा डिस्प्ले ही मिले, यानी कि जो उसका स्क्रीन यानी कि जो उसका स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है वो पूरा हंड्रेड परसेंट हम लोग देखने को मिले। तो Mi Mix three ऐसा यहाँ पे न्यूज़ आ रहा है, तो देखिए अब निकलता है तभी पता चलता है कि कैसा जो है ये Mi Mix three निकलेगा। अब दोस्तों अगला फ़ोन जो है Samsung Note X। दोस्तों ये फ़ोन अगर मुझे नहीं लगता ये दो हज़ार अठारह में निकलेगा, मगर ऐसा काफ़ी न्यूज़ यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि दो हज़ार अठारह में शायद ये Samsung Note X निकले। अब इस फ़ोन इस फ़ोन का खासियत ये है कि ये फ़ोन जो है फोल्डेबल स्क्रीन का है, यानी कि दो हज़ार अठारह में अगर ये फ़ोन निकल जाता है तो एक रेवोल्यूशनरी फ़ोन ये निकल जाएगा। और यहाँ पे आपको जो स्क्रीन है जिसका डिस्प्ले है Note X का वो पूरा फोल्ड होता है, जहाँ पे आप फोल्ड कर सकते हैं। और सैमसंग इसके ऊपर भी काम कर रहा है, मगर अब पता नहीं दो हज़ार अठारह में शायद निकालेगा या अभी तक काम कर ही रहा है, मगर खबर ऐसा आ रहा है कि शायद निकाल सकता है। तो ये अगर निकलेगा अगर दो हज़ार अठारह में तो वही मिड दो हज़ार अठारह में निकलेगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये फ़ोन जो है फोर के डिस्प्ले के साथ आएगा। तो दोस्तों काफ़ी गज़ब का फ़ोन होगा, दो हज़ार अठारह में निकल जाएगा। मगर इसमें भी आपका जो है fifty percent fifty percent sure नहीं है कि निकलेगा कि नहीं निकलेगा दो हज़ार अठारह में, क्योंकि इसके ऊपर अभी सैमसंग काम ही कर रहा था फोल्डेबल स्क्रीन के ऊपर, और शायद अगर उनका जो है काम अभी चल रहा है तो शायद अगर निकल जाता है तो अच्छी बात है, और अगर नहीं निकलता दो हज़ार उन्नीस में तो आपको देखने को मिल ही जाएगा।
अब दोस्तों हमारा जो अगला फ़ोन है वो है Huawei का पी इलेवन। अब Huawei का काफ़ी जो है फ़ोन निकला था और इस फ़ोन की सबसे बड़ी खास बात यह है कि ये फ़ोन जो है आपको ट्रिपल कैमरा के साथ देखने को मिलेगा, यानी कि तीन कैमरा आपको पीछे देखने को मिलेगा। तो यानी कि दो हज़ार सत्रह में आप ऐसा फ़ोन देखें जहाँ पे आपको सामने में दो कैमरा मिलता है, पीछे में दो कैमरा मिलता है, मगर यहाँ पे दो हज़ार अठारह में आप लोग को शायद Huawei company की तरफ से जो पी इलेवन स्मार्टफोन है उसमें आपको तीन पीछे कैमरा मिले, तीन लेंस मिले। यानी कि आप सोचिए एक लेंस वाइड एंगल लेगा, एक लेंस पोर्ट्रेट लेगा, एक लेंस डेप्थ ऑफ फील्ड लेगा, क्या क्या लेगा, मीन्स कि क्या बना देगा आपका फ़ोटो को तीन के लेंस के साथ। तो ये जो है फ़ोन ट्रिपल कैमरे के साथ निकलने वाला है और दो हज़ार अठारह का मिड दो हज़ार अठारह में ये निकलने की जो है न्यूज़ आ रहा है कि मिड दो हज़ार अठारह में निकलेगा ये फ़ोन। अब यहाँ पे जो है अगला फ़ोन है Iphone nine. अब Iphone nine जो है दो हज़ार अठारह में निकलने का न्यूज़ आ रहा है, मगर कंप्लीट न्यूज़ नहीं कि Iphone nine में क्या होगा क्या नहीं होगा। काफ़ी कंसेप्ट है, काफ़ी रूमर्स है, मगर मैं उन रूमर्स को बिलीव नहीं करता क्योंकि अगर कंसेप्ट डिज़ाइन आप देखिएगा तो आपको विश्वास होगा ही नहीं। तो जो चीज़ नहीं हजम हो वो चीज़ बोला यहाँ बोलना बेकार है दोस्तों, बोला नहीं जा सकता है। मगर Iphone nine निकलेगा ये चीज़ जो है शायद अस्सी परसेंट श्योर है कि Iphone nine निकलेगा। अब डिज़ाइन और स्पेक्स जो है इसका भी पूरा जो है कंफर्म नहीं हुआ है, तो मैं इसके बारे में नहीं बता सकता हूँ, मगर Iphone nine जो है दो हज़ार अठारह में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। वैसे ही एक फ़ोन है H T C U twelve, U twelve भी आपको देखने को मिलेगा शायद बेज़ल डिस्प्ले के साथ, मगर इसका भी जो है कंफर्म स्पेक्स अभी नहीं हुआ है। तो ये भी शायद आपको जो है दो हज़ार अठारह में H T C U twelve जो है दो हज़ार अठारह में आप लोग देखने को मिल जाए। ये था हमारा top ten upcoming smartphone जो दो हज़ार अठारह में आप लोग को देखने को मिलने वाला है। अब ये सारा फ़ोन जो है फ्लैगशिप फ़ोन है और यहाँ पे फ्लैगशिप का मतलब ये हुआ कि आप लोग को एक एक रीजनेबल प्राइस में आप लोग को ये फ़ोन देखने को मिल जाएगा। और सबसे बड़ा पिकअप जो होगा मेरा अभी भी जो है दोस्तों oneplus six ही होगा, क्योंकि आ, मैं भी एक्साइटेड हूँ और oneplus six जैसे ही निकलता है तो मैं है लेके आप लोगों को जल्दी से अनबॉक्सिंग दिखाने के लिए इंतज़ार कर रहा हूँ। तो आ, इस सारे फ़ोन में से आ, अगर मुझे चुनना होगा दो हज़ार अठारह में टॉप फ़ोन, तो मैं चुनूंगा पहला oneplus six, क्योंकि रीज़न है reasonable price, high top top end specs. दूसरा मैं चुनूंगा एस नाइन, प्राइस थोड़ा हाई रहेगा मगर डिज़ाइन दोस्तों काफ़ी अच्छा रहेगा। तीसरा होगा Mi seven अगर इंडिया में आप लोग को मिलता है तो। चौथा Mi Mix three अगर इंडिया में आप लोग को मिलता है तो, क्योंकि एम आई का दोस्तों भरोसा नहीं है इंडिया में कौन सा फ़ोन निकाले कौन सा फ़ोन नहीं निकाले। हालांकि Mi Mix two India में निकाला काफ़ी देर बाद, मगर शायद Mi Mix three भी निकाले।
मगर एम आई का भरोसा नहीं दोस्तों, अगर इंडिया में निकला तो ये भी फ़ोन अच्छा है। तो ये था दोस्तों, और मैं Note X का बात अभी नहीं करूँगा दोस्तों क्योंकि मैं भी इसके लिए कंफर्म नहीं हूँ, मगर काफ़ी सारे रूमर्स यहाँ पे, काफ़ी सारे न्यूज़ निकल रहा है कि Note X जो है दो हज़ार अठारह में निकलने वाला है। तो दोस्तों ये था हमारा फ़ोन, और ये था दोस्तों फ़ोन दो हज़ार अठारह में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। अब वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक दबा दीजिए, और अगर आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो एज यूजुअल सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, और बगल में जो बेल आइकन है उसे जरूर क्लिक कीजिएगा, उसे क्लिक कीजिएगा तो आप लोगों को पता ही है जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँगा आप लोग तक बड़े आराम से पहुँच जाएगा, तो बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिएगा। और दोस्तों जितना हो सके इस वीडियो को उतना शेयर कर लीजिए दोस्तों, आप लोग शेयर नहीं करते हैं, शेयर कीजिए दोस्तों, शेयर में कोई पैसे नहीं लगते हैं। शेयर का बटन में क्लिक कीजिए, फेसबुक में, ट्विटर में, जिसका आपका अकाउंट है उसमें आप जो है शेयर कर दीजिए, सिर्फ दो क्लिक करना पड़ता है और शेयर हो जाता है वीडियो। और अगर आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उसका जरूर से आप लोग रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोग से अब अलविदा लेता हूँ, फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए just take care and bye bye.